Hello student, welcome to friends at preparation YouTube channel. इस चैनल पर मैं लेके आता हूं आपके लिए रोजाना एजुकेशनल वीडियो। आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आपके प्रॉब्लम्स जो कि आप क्वेश्चन सॉल्व करते हैं और फेस करते हैं। तो जो भी आपके डाउट है बच्चों, इस Live Class में आप अपने क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो ठीक है, क्वेश्चन टाइप करिए बच्चों और पूछिए आपको जो भी पूछना है। ठीक है, तो Live Class आपकी स्टार्ट हो गई है। मैं वेट कर रहा हूँ आपके फर्स्ट क्वेश्चन का। तो क्वेश्चन टाइप करो बच्चों और पूछो जो आपको पूछना है। जो भी डाउट है अपने डाउट पूछ सकते हो बच्चों। क्लास स्टार्ट हो गई है आपकी, ठीक है। तो फटाफट क्वेश्चन टाइप करो लाइव चैट में और क्वेश्चन पूछो। हम्म, अभी तो किसी का क्वेश्चन नहीं है, अभी क्वेश्चन टाइप करो बच्चों, क्वेश्चन टाइप करो जल्दी ताकि हम लोग स्टार्ट कर सकें और जो भी क्वेश्चन आप टाइप करोगे उसे मैं यहाँ सॉल्व करूँगा। ठीक है बच्चों, हेलो गुड मॉर्निंग। ठीक है, अब क्वेश्चन टाइप करो, अब क्वेश्चन टाइप करो ताकि हम लोग आगे इस क्लास को फर्दर कंटिन्यू कर सकें। क्वेश्चन टाइप करो बच्चों। क्वेश्चन अभी तक नहीं आया है। Convert zero point zero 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 one metre square into square into millimetre square. ठीक है, एक कन्वर्ट करने का क्वेश्चन है जिसमें वैल्यू दे रखा है कि zero point zero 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 one metre square given है। ठीक है, और उसे मिलीमीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करना है। तो जैसे क्वेश्चन दिया है, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ही बता देता हूँ कि आपके पास कोई भी वैल्यू आपको दे दिया जाएगा। ये जो एक्चुअल में जो वैल्यू है बच्चों, ये एरिया की वैल्यू है। एरिया है या स्क्वायर है तो एरिया की वैल्यू हो जाएगी। अगर क्यूब में वैल्यू अगर आपके पास है तो वो वॉल्यूम की हो जाएगी। इसके अलावा हमारे पास पेरीमीटर की वैल्यू, यानी कि तीन तरह की रिजल्ट आपको गिवन हो सकता है। ठीक है, जब सेंटीमीटर, मीटर या कोई भी यूनिट ले लीजिए, अगर उसकी पावर टू है तो वो क्या है, एरिया की वैल्यू वैल्यू है। अगर उसकी पावर अगर थ्री है तो it means वो वॉल्यूम की वैल्यू है, आ, अगर उसकी पावर कुछ नहीं है तो यानी कि हम उसे अज्यूम करके चलते हैं उसकी पावर वन है, तो वो क्या है, पेरीमीटर की वैल्यू है। तो जिस तरह से इस क्वेश्चन में आपने गिवन किया दिया है, जो दे रखा है उसके अकॉर्डिंग अगर चलूँ तो यहाँ हमने दे रखा है zero point zero zero one metre square, ठीक है, ये वैल्यू है हमारे पास, इसे हमें कन्वर्ट करना है। तो देखो बच्चों, इसे अगर मैं थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लूँ, सिंप्लीफाई का मेरा मतलब ये है कि ये जो वैल्यू मेरे पास है, ये जो डेसिमल में, इसे मैं थोड़ा फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लेता हूँ कुछ इस तरह से। डेसिमल के बाद थ्री डिजिट है इसलिए थ्री जीरो लगा लिया। तो ये एक्चुअली ये जो वैल्यू हो गया आपके पास one divided by one thousand metre square हो गया, ठीक है। अच्छा, अब इस मीटर स्क्वायर को हमें कन्वर्ट करना है किसमें, मिलीमीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो देखो मिलीमीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करने के लिए सबसे आसान तरीका ये है कि आपको ये पता होना चाहिए कि भी मीटर स्क्वायर से मिलीमीटर स्क्वायर कन्वर्ट कैसे करोगे। तो देखो आ, मीटर स्क्वायर से अगर मीटर मीटर से अगर आपको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना होता है, ठीक है, दोबारा समझना भाई, जब मीटर को अगर आप कन्वर्ट करना चाहते हो सेंटीमीटर के अंदर, और या फिर मैं यूं कहूँ कि सेंटीमीटर को अगर आप कन्वर्ट करना चाहते हो मिलीमीटर में, तो देखो या तो आप इसको पहले एक बार इन दोनों में कन्वर्ट करो, यानी कि मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लो, और उसके बाद जा कर के आप ये कह सकता हूँ कि जो आपके पास ये जो वैल्यू है सेंटीमीटर की जो आ जाएगी, हम्म, इस सेंटीमीटर को आपने बाद में क्या करना है, कन्वर्ट कर देना है इसमें मिलीमीटर में कन्वर्ट करना है, ठीक है। ये नॉर्मल एक कन्वर्जन जो कि हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा कि वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई या डिवाइड करना होगा, यानी कि मैं अगर मुझे डायरेक्ट इसको सरपास करके, यानी कि मीटर को सरपास करके अगर डायरेक्ट मुझे मिलीमीटर में जाना हो, ठीक है, तो मैं क्या करूंगा, मल्टीप्लाई बाय वन थाउजेंड कर सकता हूँ। अगर मुझे मिलीमीटर से जाना हो आ, मीटर की तरफ, तो मैं क्या करूंगा, डिवाइड बाय वन थाउजेंड कर दूंगा। ये तब होगा जब हमारे पास जो यूनिट है बच्चों, यानी कि अगर यूनिट में पावर वन हो, ठीक है, पावर वन हो तब हम ये ऐसा कर सकते हैं। लेकिन अगर इस क्वेश्चन में देखोगे, इस क्वेश्चन में थोड़ा चेंज है, आपके पास ये पावर वन नहीं है यहाँ पे, आ, यहाँ पे पावर की अगर बात करें तो उसमें थोड़ा सा चेंजेस हैं, और वो चेंजेस ये हैं आपके पास कि आपके पास स्क्वायर में वैल्यू है, स्क्वायर का मतलब है ये एरिया की वैल्यू है, तो उसके लिए थोड़ा सा आपको चेंज करना पड़ेगा। और चेंज ये करना पड़ेगा क्योंकि देखो यहाँ पे जो पावर टू होता है बच्चों, ठीक है, या फिर यहाँ पे पावर थ्री है, ठीक है, तो उसकी मीनिंग ये होता है कि यहाँ पे सेंटीमीटर कितनी बार है, दो बार है, या फिर यहाँ पे बात करूं सेंटीमीटर कितनी बार है, तीन बार है, यानी कि सेंटीमीटर मल्टीप्लाई बाय सेंटीमीटर कुछ इस टाइप से। और यहाँ पे एक बार है तो इसका मतलब सेंटीमीटर एक बार है। लेकिन इस क्वेश्चन में बात करूं तो यहाँ पे मीटर स्क्वायर है बच्चों, मीटर स्क्वायर का मीनिंग ये हुआ कि मीटर यहाँ पे कितनी टाइम्स है, टू टाइम्स है।
ठीक है। और यहाँ अगर मिलीमीटर की बात करूं, ये भी कितने टाइम्स है, ये भी टू टाइम्स है। अच्छा, अब देखो क्वेश्चन पे आओ, तो ये आपके पास जो मीटर है और इसे आप कन्वर्ट कर रहे हो मिलीमीटर में, तो अगर इस टाइप का क्वेश्चन होता, नॉर्मल क्वेश्चन होता, तो मैं क्या करता कि मीटर को सेंटी मिलीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए मैं वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करता, रिजल्ट आ जाता। बट यहाँ पे हमारे पास मीटर नहीं है बच्चों, ये मीटर स्क्वायर है, और ये भी हमारे पास क्या है, मिलीमीटर नहीं है, मिलीमीटर स्क्वायर है। तो मुझे क्या करना होगा, ये जो थाउजेंड है एक बार नहीं दो बार करना होगा। यानी कि आप ये कह सकते हो कि इसे कन्वर्ट करने के लिए थाउजेंड को दो बार, यानी कि थाउजेंड मल्टीप्लाई बाई थाउजेंड, यानी कितने जीरो हो जाएंगे, सिक्स जीरो हो जाएंगे, ठीक है। तो यानी कि आप ये कह सकते हो इस नंबर से जब आप इसे मल्टीप्लाई करोगे गिवन वैल्यू को, तो आपके पास रिजल्ट आ जाएगा। यानी कि अगर मैं ठीक से बताऊं आपको, तो यानी कि ये जो वैल्यू है आपके पास zero point zero zero one, यही है ना, एक बार चेक कर लेते हैं, यही दिया है ना जीरो पॉइंट जीरो जीरो वन, ठीक है, ये वैल्यू है। अच्छा, ये हमारे पास क्या है, मीटर स्क्वायर में। अब मुझे इसे कन्वर्ट करना था, आ, मिलीमीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करना था, तो क्योंकि ये स्क्वायर है बच्चों, इसलिए इस वैल्यू को यानी कि जीरो पॉइंट जीरो जीरो वन को मैं मल्टीप्लाई करूंगा वन थाउजेंड मल्टीप्लाई बाय वन थाउजेंड, यानी कि आप डायरेक्ट ये भी बोल सकते हो कि सर इसे ऐसा करना है क्या, zero point zero zero one multiply by one के साथ सिक्स जीरो, ठीक है, इसके साथ मल्टीप्लाई करो, आपके पास रिजल्ट आ जाएगा। तो अब मैं डेसिमल रिमूव करने के लिए यहाँ पे क्या लिख देता हूँ, वन डिवाइडेड बाय वन थाउजेंड, और ऊपर आपके पास one two three four five six six zero है, तो three zero three zero cancel हो गया, बचा क्या आपके पास, बचा वन थाउजेंड, यानी कि आप ये कह सकते हो वन थाउजेंड मिलीमीटर स्क्वायर रिजल्ट आ जाएगा। ध्यान रखना स्क्वायर था इसलिए मैंने टू टाइम्स यहाँ पे लिया है थाउजेंड को। अगर ये क्यूब होता, ठीक है, क्यूब में सॉल्व कर रहे होते हो तो ऑब्वियस है आप क्या करते हैं यहाँ पे थ्री टाइम्स थाउजेंड को मल्टीप्लाई करते हैं। यानी कि आपको ये याद रखना है जब भी आपके पास डिस्टेंस की वैल्यू गिवन है, पेरीमीटर की गिवन वैल्यू है, तब तो वन थाउजेंड लेना है, और जब आपके पास एरिया की वैल्यू गिवन है तो टू टाइम्स लेना है, अगर जब आपके पास वॉल्यूम की वैल्यू गिवन है तो थ्री टाइम्स लेना है, यूनिट चाहे कुछ भी हो। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन टाइप करो बच्चों। आई होप क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, इजी सा क्वेश्चन था, बस कॉन्सेप्ट समझना जरूरी था इसके अंदर। ठीक है बच्चे, अब नेक्स्ट क्वेश्चन पूछो जो भी पूछना चाहते हो। अच्छा एक और क्वेश्चन आया sir, good morning. Good morning बच्चे, क्वेश्चन तो नहीं पूछा लेकिन गुड मॉर्निंग विश किया है। ठीक है बच्चे, गुड मॉर्निंग। अब क्वेश्चन टाइप करो जो भी पूछना चाहते हो। क्वेश्चन क्लियर हो गया एक बार बता दो मुझे, अगर क्वेश्चन क्लियर हो गया तो लिख सकते हो Comment Box में, यस सर क्लियर हो गया। अगर डाउट है, कुछ पूछना चाह रहे हो तो भी जिस स्टेप में पूछना चाह रहे हो उस स्टेप से आप पूछ सकते हो। ठीक है, चलो बच्चों क्वेश्चन पूछो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछो।
अच्छा क्वेश्चन आ गया, the number of hours and the minutes from sixteen is to nineteen A M to nineteen is to eighteen is to nineteen P M on the same day will be what? The the num the number of hour and minute from, अच्छा मतलब कहने का मतलब ये टाइम ड्यूरेशन कैलकुलेट करना है भाई। बहुत आसान सा क्वेश्चन है, घड़ी का कॉन्सेप्ट है, घड़ी देखना आता है तो भाई क्वेश्चन बहुत इजी से हो जाएगा। अगर जिस बच्चे को घड़ी देखना नहीं आता वो बच्चे हो सकता है यहाँ पे कुछ मिस्टेक कर दें, ठीक है। तो भाई अब मैं जैसे अब घड़ी बना के इस क्वेश्चन को अच्छे से समझाऊंगा, क्योंकि घड़ी बेस्ड क्वेश्चन है। अगर जिन बच्चे जो बच्चे घड़ी अच्छे से देखते हैं तो उन बच्चे के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो देखो बच्चों, जैसे ये क्वेश्चन आपने पूछा है उसी के अकॉर्डिंग मैं पहले तो टाइम लिख देता हूँ, दोनों टाइम, एक सिक्स नाइनटीन और फिर एट नाइनटीन। तो वैसे क्लियर देखोगे टू our का डिफरेंस दिख रहा है आप लोगों को, बिल्कुल टू our का डिफरेंस आ गया, ठीक है। तो बस इतना ही है, बाकी ज़रूरी नहीं हो कि भी एग्जैक्ट इस टाइप का ही क्वेश्चन हो। क्वेश्चन में थोड़ा बहुत टफ करने के लिए मिनट्स में चेंजेस कर सकते हैं। जैसे टाइम है तो मैं फर्स्ट टाइम जो है तो इसको मैं टाइम वन लेट कर लेता हूँ कि टाइम वन फर्स्ट टाइम है, ठीक है, टाइम वन, इसकी वैल्यू हमारे पास सिक्स नाइनटीन है। अच्छा अच्छा सेकंड हमारे पास जो सेकंड टाइम है उस टाइम को मैं लिख लेता हूँ टाइम टू, और इसकी वैल्यू है एट नाइनटीन। एक बार चेक कर लेते हैं, जो वैल्यू दिया है यही वैल्यू है, कुछ और है, ठीक है। अच्छा लेकिन एक चीज़ और देखो बच्चों, अगर ध्यान से देखोगे तो ए एम और पी एम वाली थोड़ी सी कंफ्यूजन करने के लिए हो गया। ए एम जो होता है यानी कि अर्ली मॉर्निंग की बात की जा रही है, ठीक है, और पी एम आपके पास आफ्टरनून वाले जो यानी कि शाम को जो होगा। यहाँ पे अगर जल्दी जल्दी में क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो आपको ये दिखेगा कि भाई सर टू our का डिफरेंस है, हो गया हमारा आंसर, ठीक है। टू our का मतलब छः बज के उन्नीस मिनट है या छः बज के और आठ बज के उन्नीस मिनट, तो क्लियरली कुछ बच्चे कहेंगे सर टू our का डिफरेंस है, बस हो गया आंसर आ गया। बट बच्चे ध्यान से सुनो, यहाँ पे ए एम का मतलब सिक्स नाइनटीन का, सिक्स नाइनटीन ए एम का मतलब ये कि अभी अभी जैसे क्लासेस हमारी सिक्स ओ क्लॉक हमारी क्लासेस स्टार्ट होती है, तो यानी कि अभी जो सिक्स नाइनटीन होगा बच्चों उस टाइम की बात की जा रही है, ठीक है, यानी कि सुबह के टाइम जो छह बज के उन्नीस मिनट है वो है ये, ठीक है, ये ध्यान रखना। अच्छा उसके बाद एट नाइनटीन का मतलब ये होता है कि भाई अभी अर्ली मॉर्निंग वाला एट नाइनटीन नहीं है बच्चे, ये ये शाम के टाइम बच, शाम के टाइम जो आठ बज जाएंगे, आठ बज जाएंगे जब आप लोग डिनर करते हो उसके आसपास एट नाइनटीन, उस टाइम की बात की जा रही है, ठीक है। तो ये टू our का डिफरेंस नहीं है। अगर मैं क्लॉक ड्रॉ करूं, एक रफली क्लॉक ड्रॉ करूं और आपको समझाऊं कि भाई ये ट्वेल्व है, सिक्स है, नाइन है, यहाँ पे एट भी ड्रॉ कर लेते हैं और यहाँ आपके पास थ्री है, ठीक है। तो सुबह सुबह जब सिक्स नाइनटीन हो रहा था तो वो आपके पास सिक्स नाइनटीन लगभग इस तरह से क्लॉक हमारा बन के आएगा, ठीक है। अच्छा उसके बाद जो क्लॉक है इसने पूरा एक राउंड लिया होगा बच्चों, यानी कि जो छह बज रहे थे यहाँ से छह के बाद ये पूरा इसने राउंड लिया, राउंड लिया, राउंड लिया, लिया, दोबारा छह बज गए, ठीक है। दोबारा छह बजने के बाद उसके बाद जब आठ बजकर के उन्नीस मिनट होगा उस टाइम की बात की जा रही है। यानी कि जब इसने पूरा एक राउंड लिया तो आप ये कह सकते हो कि ट्वेल्व आवर हो गया। जब पूरा एक कंप्लीट राउंड हो गया, यानी कि छह बज के सात आठ नौ दस ऐसे करके करते करते शाम को जब छह बजेंगे तब तो ये ट्वेल्व आवर हो गया। अच्छा, उसके बाद अब छह बजकर उन्नीस मिनट मॉर्निंग में स्टार्ट होकर के उसके बाद आठ बजकर के नाइनटीन मिनट या उन्नीस मिनट शाम के टाइम की बात है, यानी कि ट्वेल्व आवर तो मॉर्निंग में हो गया। उसके बाद टू आवर और ऐड कर लो, यानी कि ये सिक्स से लेकर के यहाँ बीच में सेवन आ जाएगा, एट आ जाएगा, टू आवर और, तो इन दोनों को आपको ऐड कर लेना है इसमें। और हम लोगों से गलती ये हो सकती है इस क्वेश्चन में कि हम लोग सिक्स और टू ये देखेंगे, टू आवर का डिफरेंस है। एक्चुअली ये टू आवर का डिफरेंस नहीं है बच्चों, ये फोर्टीन आवर का डिफरेंस है। और वो कैसे पता लग रहा है, आप लोग जब क्वेश्चन पढ़ोगे तो आपको बहुत ध्यान से देखना है ए एम है या पी एम है, ठीक है। तो आप ये कह सकते हैं दोनों के बीच में जो डिफरेंस आएगा आपके पास ट्वेल्व आवर का होगा। ट्वेल्व आवर का हो गया आपके पास ए एम पी एम का डिफरेंस। उसके बाद टू आवर और ऐड करोगे, ये टू आवर इसलिए ऐड करवा रहा हूं मैं आपसे क्योंकि भी शाम के टाइम की छह बजे की बात नहीं की जा रही है, शाम के टाइम आठ बजे की बात की जा रही है। तो दोनों को जब प्लस करोगे तब आपके पास ये फोर्टीन आवर्स आ जाएगा, ठीक है। जैसे आप लोग देखते होगे जब भी नोटिफिकेशन के लिए मैं डालता हूं अपनी Live Class के लिए, तो शाम को जब ये बैनर बन के आता है आपके सामने तो उसमें भी लिखा होता है ना सिक्स 6 AM लिखा हुआ आता है। कुछ बच्चे सोचते हैं 6 AM का मतलब शाम को शाम को छह बजे सर क्लास स्टार्ट होंगे, बट एक्चुअली मैं शाम को छह बजे स्टार्ट नहीं करता हूँ, मैं किस टाइम स्टार्ट करता हूँ, सुबह के छह बजे स्टार्ट करता हूँ। तो आप लोग कैसे आइडेंटिफाई करते हो, इस AM या PM से। तो AM का मतलब अर्ली मॉर्निंग होता है, PM का मतलब शाम के टाइम की बात होती है। तो वहां से आप कह सकते हो ये जो आपका आंसर आ जाएगा फोर्टीन आवर का आंसर आ जाएगा। तो क्वेश्चन टफ नहीं था, बस क्वेश्चन को समझना था एक बार। तो I hope question clear हो गया होगा। अगर क्वेश्चन क्लियर हो जाता है बच्चे एक बार टाइप करके बता दो, हाँ सर क्लियर हो गया। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, a farmer plants 109 tree in a row, okay, estimate the number of tree that can be plant in 48 row, nearest 10। अच्छा, नियरेस्ट 10 हमें ये भी चीज करना है, मैंने कि पहले अपना आप आंसर निकालने के बाद जो भी नियरेस्ट 10 होगा उसके अकॉर्डिंग हमें फिर रिप्लाई करना है, ठीक है। तो जैसे 119 ट्री वन रो में प्लांट किया जाता है, 48 का हमें कैलकुलेट करना है। इजी क्वेश्चन है, तो चलो आप लोग रेडी रहो, अभी आप मल्टीप्लिकेशन के लिए क्वेश्चन मैं देने वाला भी हूँ। तो देखो बच्चों, जैसे आप लोगों ने क्वेश्चन पूछा उस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग मैं लिख लेता हूँ कि भाई आपने इन्फॉर्मेशन दी है कि वन रो की अगर बात करूं, वन रो में वन रो में अगर नंबर ऑफ ट्री की बात करूं, वन रो में in one row number of number of tree can be planted, ठीक है, अगर उसकी बात करो तो वो आपने बताया 109 है, ठीक है, ये बताया। अच्छा, उसके बाद ये बताया आपने सर कैलकुलेट करिए 48 रो में कितने होंगे। वन रो में आपने 109 दे रखा है, ठीक है, तो 48 के लिए क्या हो जाएगा, तो आप लिख सकते हो इन In 48 row number of trees can be planted, यानी कि आप ये कह सकते हो कि नंबर ऑफ ट्री हम लोग कितने लगा सकते हैं 48 रो के अंदर। तो आपने सिंपली क्या करना है, 109 को मल्टीप्लाई करना है 48 से, ठीक है। पहले तो ये मल्टीप्लाई करके बताओ कि भाई आपका रिजल्ट क्या रहा है, उसके बाद हम नियरेस्ट टेन में बाद में करेंगे। पहले एग्जैक्ट जो आंसर आएगा बच्चों वो बताओ आंसर क्या आ रहा है, यानी कि 109 को और इसको दोनों को 48 को दोनों को मल्टीप्लाई करके बताओ मुझे आपका रिजल्ट क्या आ रहा है। मैं वेट कर रहा हूँ आपके इस रिजल्ट का बच्चों, ठीक है। वो निकालो पहले, पहले ये कैलकुलेट कर लो बच्चों, उसके बाद नियरेस्ट टेन पे जाएंगे हम लोग, डायरेक्ट नहीं करेंगे। पहले एक्यूरेट आंसर हमारा क्या आ रहा है पहले ये कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। तो मल्टीप्लीकेशन का क्वेश्चन है, मैं चाहता हूँ ये 109 को और 18 को आप लोग मल्टीप्लाई करो और Comment Box में बताओ लाइव चैट में कि भाई आपका आंसर क्या आ रहा है, ठीक है बच्चे। जल्दी से बताओ, अभी तक किसी भी बच्चे का रिप्लाई नहीं आया है मेरे पास, फटाफट करो भाई, फटाफट करो बच्चों और बताओ मुझे क्या आंसर आ रहा है। अभी मैं एक्यूरेट आंसर पूछ रहा हूँ, नियरेस्ट टेन कैलकुलेट नहीं कर रहे हैं हम लोग, हम लोग सिंपल आंसर कैलकुलेट कर रहे हैं। अच्छा, एक बच्चे ने रिजल्ट बता दिया सर ये आंसर आ रहा है, बाकी भी बताओ भी, बाकी बच्चे बताओ। नियरेस्ट टेन में निकालना है, ठीक है वो तो मुझे पता लग गया बच्चे नियरेस्ट टेन निकालना, पहले ये तो मल्टीप्लाई करके बताओ बच्चे। अगर रिप्लाई नहीं करोगे तो नेक्स्ट टाइम क्वेश्चन पिक नहीं करूंगा, इसलिए रिप्लाई करो जल्दी से, मल्टीप्लीकेशन तो करना पड़ेगा ना। अच्छा, एक का एक ही बच्चे ने रिप्लाई किया है, बाकी रिप्लाई नहीं कर रहे हैं, तो मैं ही समझ रहा हूँ बाकी लोग बस ऐसे देख रहे हैं इसी क्लास को, एक्टिव होकर के क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर रहे हैं। नहीं नहीं, नाइनटीन नाइनटीन सिक्सटी टू नहीं आएगा बच्चों, बल्कि फिफ्टी टू थर्टी टू जो आ रहा है ये रिजल्ट करेक्ट है। यानी कि इन दोनों को जब मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास ये फिफ्टी टू थर्टी टू ये आपके पास रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। ये तो एक्यूरेट रिजल्ट आ गया, यानी कि नंबर ऑफ ट्री की अगर बात करूं तो आप ये कह सकते हो 5232 number of tree can be planted. But question में पूछा आपसे नियरेस्ट टेन के पूछा है, नियरेस्ट टेन का मतलब होता है कि आपको टेन के नजदीक, सबसे नजदीक क्या है। तो बच्चों देखो नियरेस्ट टेन की बात करूं, एक टेन तो आपके पास ये हो सकता है फाइव टू थ्री जीरो, और दूसरा आपके पास नेक्स्ट टेन, टेन प्लेस अगर बात करूं वो है फाइव टू फोर जीरो, ठीक है। अच्छा, अब थर्टी टू को ध्यान में रखते हुए सोचो कि भाई थर्टी नजदीक लग रहा है आपको या फिर फोर्टी नजदीक लग रहा है। तो बच्चों इसकी, इसकी पहचान के लिए हमेशा फोकस इस वाले प्लेस पे नंबर से करना, इसमें जो भी डिजिट आपके पास हो, अगर ये फाइव या फाइव से ग्रेटर हो, I repeat, जब ये वाली प्लेस पे फाइव डिजिट हो या फाइव से ग्रेटर डिजिट हो, यानी फाइव सिक्स सेवन एट नाइन हो, तब आप क्या करोगे, नेक्स्ट वाले पे चले जाओगे। तो नेक्स्ट वाला जो भी हो, जैसे यहाँ पे क्या है फाइव टू फाइव टू फोर जीरो हो गया, इस ये हमारा नियरेस्ट टेन होगा। लेकिन अगर ये फाइव से कम है, यानी कि वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया, फोर हो गया, तो उसके लिए क्या करोगे, वन टू थ्री फोर के आसपास अगर वैल्यू है हमारे पास तो हम क्या करेंगे, प्रीवियस वैल्यू के पास चली जाएंगे, ठीक है। तो प्रीवियस हमारे पास क्या है यहाँ पे फाइव टू थ्री जीरो, यानी कि इस क्वेश्चन की अगर नियरेस्ट टेन की अगर मैं बात करूं बच्चों, ठीक है, नियरेस्ट टेन की अगर मैं बात करूं, टेन प्लेस की अगर बात करूं, तो जो हमारा रिजल्ट होगा वो हो जाएगा फाइव टू थ्री जीरो। ये ले लेंगे, इसको इसलिए नहीं ले रहे क्योंकि ये जो प्लेस है आपके पास यहाँ पे फाइव से लेस देन डिजिट है, इसलिए मैं इसको कंसीडर कर रहा हूँ फाइव टू थ्री जीरो, ठीक है। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो बच्चों, ये तो बहुत आसान सा क्वेश्चन था, बस कॉन्सेप्ट लास्ट में समझना था। अब जो भी क्वेश्चन नेक्स्ट पूछना चाहते हो पूछ सकते हो, ठीक है। चलो क्वेश्चन टाइप करो और पूछो, या फिर कुछ क्वेश्चन भाई मैं अपनी तरफ से देता हूँ, आप लोग कम पूछ रहे हो तो ठीक है। एक क्वेश्चन मेरी तरफ से कन्वर्ट करने वाला क्वेश्चन देते हैं कि यूनिट को कन्वर्ट करने से रिलेटेड एक क्वेश्चन मैं दे रहा हूँ। क्वेश्चन क्लियर हुआ एक बार बता दो मुझे, अगर क्लियर हुआ तो यस लिख दो, नहीं क्लियर हुआ या जहां पे भी डाउट है वो चीज़ बता सकते हो और पूछ भी सकते हो मुझसे। क्लियर हुआ या नहीं हुआ? आ, कोई बच्चा बता नहीं रहा है अभी। क्लियर हुआ यस या नो तो लिखो, फिर रिप्लाई किया करो भाई, जब रिप्लाई नहीं करोगे तो भाई मुझे पता नहीं लगता है बच्चों, ठीक है। रिप्लाई किया करो। क्वेश्चन क्लियर हुआ या नहीं हुआ ये बताओ, कोई रिप्लाई नहीं है। हम्म बोलो बच्चों, क्वेश्चन क्लियर हुआ? हेलो, अरे भाई नहीं क्लियर हुआ, अगर कोई डाउट है तो वो भी बोल सकते हो कि हाँ सर हमें बता दीजिए क्लियर नहीं हुआ, ठीक है। अच्छा ठीक है, क्लियर हो गया। नेक्स्ट बच्चे, अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, अच्छा ठीक है, अब एक क्वेश्चन मैं दे रहा हूँ जिसमें कन्वर्ट करने से रिलेटेड क्वेश्चन दूंगा और ये मुझे सॉल्व करके बताना कि भी आपका आंसर क्या है। तो जैसे फर्स्ट क्वेश्चन करवाया था उसके अकॉर्डिंग सपोज कर लो आपके पास एक वैल्यू है five three four seven zero millimetre है, ठीक है, मिलीमीटर है। अब इसको कन्वर्ट करना है, कन्वर्ट इनटू सेंटीमीटर, ठीक है, इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर दो। सेम वैल्यू है आपके पास five three four seven zero millimetre में, अब इसी को कन्वर्ट कर दो। अब अब देखो यहाँ पे तो मैंने आपसे सबसे पहले सेंटीमीटर में कन्वर्ट करवाया, अब इसे कन्वर्ट कर दो किलोमीटर में, ठीक है, मिलीमीटर में है, किलो किलोमीटर में कन्वर्ट कर दो, और सेम यही वैल्यू है यानी कि फाइव थ्री फोर सेवन जीरो है, अब मिलीमीटर में है, अब इसे भी कन्वर्ट कर दो, लेकिन इस टाइम जो कन्वर्ट करोगे वो बच्चों करोगे आप लोग मीटर के अंदर, यानी कि आपने क्या करना है, मीटर को कन्वर्ट करना है पहले सेंटीमीटर में, उसके बाद सॉरी मिलीमीटर को कन्वर्ट करना है सेंटीमीटर में, फिर उसके बाद मिलीमीटर को कन्वर्ट करना है किलोमीटर में, उसके बाद नेक्स्ट आपको जो करना है मिलीमीटर को कन्वर्ट करना है मीटर के अंदर। तो एक ही वैल्यू से तीन तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। मैंने तीनों क्वेश्चन आप जो फ्रेम किए जा सकते हैं कन्वर्ट करने के, वो आपके सामने रख दिए हैं। चलो कन्वर्ट करो और मुझे भी रिजल्ट बताओ क्या क्या आ रहा है। ये क्वेश्चन सॉल्व करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप इसे बता पाओगे। ठीक है, तो बच्चों ये कन्वर्ट करो, बताओ आंसर क्या है। पहले इस क्वेश्चन का आंसर करो, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन लूंगा। एक बच्चा कह रहा है sir sir class five shapes and angle, हाँ पूछ सकते हो, कोई इशू नहीं है, किसी भी टॉपिक से किसी भी चैप्टर से आप पूछ सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन बच्चे पहले इस क्वेश्चन का आंसर दो, कन्वर्ट करने वाला जो क्वेश्चन दिया है मैंने इसे सॉल्व करो, उसके बाद ही मुझसे क्वेश्चन पूछना, ठीक है। क्योंकि अब मुझे पता लग रहा है कि आप लोग प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो, अगर प्रैक्टिस कर रहे हो तो फटाफट इसे सॉल्व करो और बताओ मुझे तीनों के आंसर क्या क्या आ रहे हैं। और हाँ, यूनिट जरूर लगाना, जब आप यूनिट लगाते हो तब जाके क्लियर होता है कि हाँ ये आ, सही तरीके से आपने आंसर कैलकुलेट किया है। चलो सॉल्व करो, बताओ क्या रिजल्ट आ रहा है। सॉल्व करो, रिजल्ट बताओ तीनों का क्या क्या आ रहा है। अच्छा, एक बता दिया सर सेंटीमीटर वाला कन्वर्ट हो गया, ठीक है, बाकी करो। फर्स्ट पार्ट सॉल्व हो चुका है जिसमें सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना था वो हो गया। उसके बाद बच्चों आ, ये किलोमीटर वाला कन्वर्ट करो, मिलीमीटर वाला भी कन्वर्ट करो। इजी क्वेश्चन है, डेसिमल में भी आंसर आ सकता है, अगर अगर लगता है आपको तो निकाला जा सकता है, कोई इशू नहीं है, ठीक है। चलो जल्दी से करो और बताओ, बाकी बच्चे भी कन्वर्ट करो। अच्छा, ये किलोमीटर वाला भी आंसर आ गया और उसके बाद ठीक है, दो बच्चों ने रिप्लाई किया। हाँ, बाकी भी कैलकुलेट करो बच्चों। देखो ये तो क्लियर हो चुका है कि सर इसमें डिवाइड करना है, ठीक है। अब सही वैल्यू से डिवाइड करोगे तो आंसर आ जाएगा, अगर डिवाइड करने में गड़बड़ करोगे तो भाई थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। तो जैसे मैंने स्टार्टिंग में आपको क्या दे रखा है, मिलीमीटर दे रखा है, तो यानी कि आपको मिलीमीटर के अकॉर्डिंग ही चेक करना है कि मिलीमीटर को अगर हमें सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना हो या किलोमीटर में कन्वर्ट करना हो तो क्या करेंगे। तो सबसे पहले अगर मिलीमीटर को अगर सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है, ठीक है, तो बच्चों हमें क्या करना होता है, डिवाइड बाय टेन करना होता है, ठीक है। अच्छा गुड, रिप्लाई आ रहा है, अच्छा लग रहा है देख करके आप लोग रिप्लाई कर रहे हो, ठीक है। अब मैं बता देता हूँ अभी आंसर किस किस का करेक्ट है, क्या क्या आंसर आना चाहिए, क्या क्या आ रहा है। तो सबसे पहले मैंने आपको बोला था कि भाई इस मिलीमीटर को कन्वर्ट किस में कर दो, सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर दो। यानी कि आप लोगों ने क्या किया यहाँ पे five three four seven zero इसको टेन से डिवाइड किया। जब आप इसे टेन से डिवाइड करोगे आपके पास रिजल्ट किस में आ जाएगा, सेंटीमीटर में आ जाएगा। यानी कि जिस बच्चे ने आंसर ये लिखा है five three four seven, सेंटीमीटर, बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। यहाँ पे इतना इश्यू नहीं था, बहुत आसान सा क्वेश्चन था और आप लोगों ने भी वो कर भी लिया। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट मैंने बोला था कि भाई किलोमीटर में कन्वर्ट करो, तो किलोमीटर में कन्वर्ट करना भी ईजी है। तो यहाँ पे आप लोग क्या करोगे, इसे डिवाइड कर दोगे। अच्छा, अब डिवाइड किससे करोगे, तो देखो अब बच्चों अब थोड़ा सा संभल के करना है, मिलीमीटर में गिवन है और मैंने किसमें बोला, किलोमीटर में कन्वर्ट करना। तो यहाँ पे क्या करोगे, इस जो भी वैल्यू गिवन है, जैसे यहाँ पे वैल्यू है आपके पास five three four seven zero, इसे डिवाइड करोगे आ, इस वैल्यू से, यानी कि कन्वर्ट अगर करना हो तो मैं सिक्स टाइम जीरो इस वैल्यू से मैं, यानी कि आप ये कह सकते हो थाउजेंड बाई थाउजेंड, उसको टू टाइम्स थाउजेंड ले लिया, यानी कि सिक्स टाइम जीरो लेकर के इसे डिवाइड करोगे, आपके पास रिजल्ट आ जाएगा। अच्छा, तो पहले तो मैं ये जीरो जीरो कैंसिल कर देता हूँ। अब नंबर ऑफ जीरो मेरे पास कितने हैं, फाइव जीरो है, यानी कि डेसिमल का place one two three four, four तक तो यहाँ हो गया, और एक जीरो अपनी तरफ से लगाएंगे ताकि रिजल्ट लिख सके, तो यानी कि ये कुछ इस तरह से आपका आंसर आ जाएगा। देखो ये आ जाएगा। अब इसे रीड करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, आगे एक जीरो और लगा लेते हैं, यानी कि zero point zero five three four seven result आपका किलोमीटर में आ जाएगा। अच्छा, उसके बाद मैंने नेक्स्ट बोला था कि भाई मिलीमीटर में है और किसमें किसमें कन्वर्ट करो, मीटर में कन्वर्ट करो। तो बच्चों मीटर में कन्वर्ट करने के लिए आपने क्या करना है, फिर से डिवाइड करना है, और डिवाइड किसको करना है, जो वैल्यू आपने गिवन गिवन है आपके पास, यानी कि five three four seven zero ये वैल्यू गिवन है, और कन्वर्ट मीटर में करना है, तो यानी कि वन थाउजेंड से डिवाइड कर लो इस चीज को, आपके पास रिजल्ट आ जाएगा। तो पहले तो जीरो जीरो आपने कैंसिल कर दिया होगा, उसके बाद टू जीरो है, यानी कि टू प्लेस के बाद डेसिमल लग जाएगा, यानी कि मैं बोल सकता हूं कि फाइव थ्री डेसिमल फोर सेवन ये आपके पास मीटर में आंसर आ जाएगा। तो भाई अपने अपने आंसर चेक कर लो कि अगर यही आंसर आ रहे हैं तो आप लोग कैलकुलेशन बहुत अच्छे से कर रहे हो, ठीक है। अगर थोड़ी बहुत गड़बड़ हो गई है तो फिर वहां ठीक करने की जरूरत है। तो बच्चों देख सकते हो आप लोग, सेंटीमीटर की अगर बात करें तो हमारे पास जो रिजल्ट आएगा वो आ जाएगा five three four seven centimetre हो गया। अगर मैं किलोमीटर की बात करूं zero point zero five three four seven kilometre. अगर मैं मीटर की बात करूं तो फाइव थ्री डेसिमल फोर सेवन मेरे पास आ जाएगा। तो मैंने क्या क्या यूज किया है, फर्स्ट में टेन से डिवाइड किया, हमारे पास कन्वर्ट हो गया। सेकंड में मैंने क्या किया कि टेन के साथ वन के साथ सिक्स जीरो, यानी कि आप अगर रीड करो इसे तो आप लोग कह सकते हो टेन लाख से डिवाइड करो, आपके पास रिजल्ट आ जाएगा। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट आपने वन थाउजेंड से डिवाइड किया और आपके पास रिजल्ट आ गया। अच्छा ठीक है, मुझे लगता है कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाना चाहिए। अगर नहीं क्लियर हुआ है तो पूछ सकते हो, अगर क्लियर हो गया तो एक बार बता दो बच्चों, हाँ क्लियर हो गया है तो एक बार कमेंट में लिख के बता दो क्लियर हुआ या नहीं हुआ, आ, और आप लोगों ने अच्छे से सीख भी लिया होगा।
ठीक है बच्चों, किलोमीटर वाला आंसर गलत बता रहे हो बच्चों, वो 5347 किलोमीटर नहीं आएगा। किलोमीटर में आपने क्या करना है, इसे 1000 मल्टीप्लाई बाय 1000, यानी कि कह सकते हो 10,000 से डिवाइड करना था भाई, गड़बड़ किया है। Five three four seven, five three point four seven kilometre नहीं आएगा, बल्कि zero point zero five three four seven kilometre आएगा। इसको ठीक कर लो, गलत क्वेश्चन कर रखा है। अच्छा, और कोई बच्चा कुछ पूछना चाह रहा है तो क्वेश्चन टाइप करो। इस बीच में क्वेश्चन आया था या नहीं देख लेते हैं भाई, किसी ने क्वेश्चन टाइप नहीं किया। क्वेश्चन टाइप करो बच्चों, पूछो नेक्स्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन क्लियर हो गया तो लिख सकते हो यस सर क्लियर हो गया। हम्म, क्वेश्चन पूछो बच्चे नेक्स्ट। ठीक है, क्लियर है। अच्छा क्वेश्चन पूछो बच्चों। सोल्यूशन मैंने आपके सामने रख दिया है स्क्रीन पर, आप देख सकते हो कैसे सॉल्व करना था। तो इसमें मुझे नहीं लगता कोई बड़ा इशू होना चाहिए, इसे नोट करके रख लो कि सर ने कन्वर्ट कैसे किया था। ठीक है, मिलीमीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए 10 से डिवाइड किया, मिलीमीटर को किलोमीटर में कन्वर्ट करने के लिए 10 लाख से डिवाइड किया, और मिलीमीटर को मीटर में कन्वर्ट, सॉरी मीटर में कन्वर्ट करने के लिए वन थाउजेंड से डिवाइड किया। तो ये सिंपल सा रूल था जिसको यूज किया मैंने और सॉल्व करवा दिया। क्वेश्चन टाइप करो बच्चों, अगर क्वेश्चन नहीं है तो क्लास में वाइंड अप करूंगा, क्योंकि क्वेश्चन टाइप नहीं कर रहे हो तो इसका मतलब ये है कि आप आपके पास कोई प्रॉब्लम नहीं है, कुछ पूछने के लिए नहीं है। ठीक है, क्वेश्चन है तो बोलो, अदरवाइज फिर मैं क्लास वाइंड अप कर रहा हूं बच्चों। क्वेश्चन है नेक्स्ट बताओ जल्दी, नहीं पता लग रहा है मुझे तो ठीक है बच्चों, क्लास ओवर करते हैं। आप लोगों ने भी जो क्वेश्चन थे पूछ लिए हैं। और अच्छा क्वेश्चन आ गया, how many bottle filled 300 ml capacity from the pot containing 2.85 metre cube oil लिखना चाह रही है। ठीक है, तो मैं कुछ ये समझ लेता हूँ, ये 2.8 मीटर क्यूब, ठीक है, ये वॉल्यूम दे रखा है आपने एक बड़े कंटेनर का। अच्छा, एक बड़े कंटेनर की कैपेसिटी आपने दे रखी है कि उसमें इसकी वैल्यूम वॉल्यूम उसकी उसकी कैपेसिटी कितनी है, 2.85 मीटर मीटर क्यूब है। अच्छा शायद एम पावर थ्री है ना, शायद ये लिखना चाह रही हो, और उसे लीटर मीटर क्यूब। अच्छा मैं मान लेता हूँ जो मीटर वाली जो वैल्यू बच्चों, इसे मैं मान लेता हूँ ये आपके पास वॉल्यूम है बड़े की, बड़े कंटेनर की। उसके बाद छोटे बोतल की जो है थ्री एम एल है। ठीक है, तो यानी कि हमें अभी यहाँ पे ये है कि भाई जो मीटर आ, क्या नाम है, मीटर क्यूब के ऊपर अगर बात करें, यानी कि क्यूब मीटर को कन्वर्ट करना है हमें सबसे पहले तो इसमें एम एल के अंदर। ठीक है, तो उसके लिए हमें क्या करना है वो पता होना चाहिए हमें भी, तब इस क्वेश्चन को हम सॉल्व कर पाएंगे। तो देखो बच्चों, अगर आप लोग कन्वर्ट करना चाहते हो मीटर क्यूब जो आप शायद ये पावर थ्री है, मैं अज्यूम करके चल रहा हूँ कि 2.85 मीटर क्यूब आपके पास है, और इसे जब आप मिलीमीटर में कन्वर्ट करना चाह रहे हो तो पहले तो आपको मिलीमीटर में कन्वर्ट करना आना चाहिए। जब आप मिलीमीटर में कन्वर्ट कर लोगे फिर क्वेश्चन कुछ रहा ही नहीं, फिर डिवाइड करेंगे सिंपली 300 से और हमारे पास आंसर आ जाएगा। देखो कैसे करेंगे क्वेश्चन को सॉल्व। तो स्क्रीन पर मैं बच्चों ये क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, देखो नेक्स्ट कैसे होगा। तो सबसे पहले जो वही वॉल्यूम ऑफ लार्जर पोर्ट कह लो, लार्जर जो बड़ा सा, यानी कि एक समझा देता हूँ। मान लेते हैं आपके पास एक बड़ा सा कंटेनर है और इसके अंदर आपने कुछ भी सामान भर के रख रखा है, ठीक है, और आपके पास एक छोटी सी बोतल है, ठीक है, ये छोटी सी बोतल, मतलब अब ड्राइंग पे मत जाओ, ड्राइंग तो चलो जैसी है वैसी बना रहा हूँ मैं रफ, ठीक है। इसमें से कंटेन, अब इसमें से आप कोई भी लिक्विड आइटम सपोज कर लो वाटर है इसके अंदर, पानी है इसके अंदर, और इस पानी को इसमें फिल कर रहे हो, तो आपको ये पता लगाना था ये बड़े से कंटेनर में कितना पानी है, और ये उसके बारे में आपसे बोला जा रहा है 2.85 मीटर क्यूब, ये इसकी वॉल्यूम गिवन है, यानी कि इसकी कैपेसिटी आप कह सकते हो गिवन है कि इतना पानी ये स्टोर करके रखा हुआ है। तो इस पानी को इस तरह की बोतल में, जिसकी कैपेसिटी कितनी है, ओनली 300 ml है इसकी कैपेसिटी है, तो ऐसी कितनी बोतल में हम लोग इसे फिल कर सकते हैं ये हमें फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो सबसे पहले जो आपको गिवन है वो लिख लेता हूँ। आपके पास एक वॉल्यूम गिवन है, वॉल्यूम ये किसका, बड़े से कंटेनर का, वो आपके पास है 2.85 मीटर क्यूब, ठीक है, ये आपके पास वॉल्यूम गिवन है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट जो आपके पास है कि भाई एक बॉटल की बात करें तो एक बॉटल की उसकी कैपेसिटी, यानी कि मैं लिख लेता हूँ कैपेसिटी ऑफ बॉटल की अगर बात करूं, ठीक है, वो हमारे पास है 300 ml है। अब देखो बच्चों, इस क्वेश्चन को तब तक नहीं सॉल्व करते हैं जब तक हमारे पास ये दोनों जो यूनिट है, यानी कि ये मीटर क्यूब और ये मिलीलीटर, इन दोनों को अगर जब तक सेम नहीं कर लेंगे तब तक क्वेश्चन सॉल्व कर ही नहीं सकते। तो यानी कि आपके पास जो मीटर क्यूब वाली वैल्यू है उसे जब तक मिलीमीटर में कन्वर्ट ना कर लो तब तक आंसर नहीं निकाल सकते हो। अब सोचोगे सर इसको कन्वर्ट कैसे करें, तो कन्वर्ट करने का सिंपल सा तरीका ये है कि ये जो वैल्यू आपके पास गिवन है, मीटर क्यूब वाली जो वैल्यू गिवन है, इसे आप लोग चेंज कर दो, और चेंज किस में कर लोगे, मिलीमीटर में, और उसके लिए आपको डिवाइड करना होगा। देखो अगर क्यूब नहीं होता तो 1000 से डिवाइड करते हैं, मीटर मीटर में होता तो, बट यहाँ पे क्यूब है, ठीक है, तो यानी कि आप यहाँ पे क्या करोगे, इसे सिक्स जीरो लगा लेता हूँ बच्चों में, ठीक है, one two three four five six, हाँ इतने से इतने से आपने इसे डिवाइड करना है और आपके पास आ, जो मिलीमीटर में आंसर आ जाएगा। यानी कि ये जो मैं बोलूँ 2.85 है, इससे हम लोग क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, और डिवाइड किससे करेंगे, आ, ये डिवाइड नहीं सॉरी मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग one two three four five six zero, इससे मल्टीप्लाई करेंगे तब हमारे पास जो वैल्यू आ जाएगी वो एमएल में आ जाएगी। यानी कि आप ये कह सकते हो कि भाई मैं यहाँ पे डेसिमल रिमूव करने के लिए 1000 नीचे लगा, 100 नीचे लगा लेता हूँ, 0 0 से सॉल्व कर लेता हूँ। यानी कि आप ये कह सकते हो कि 285 और यहाँ से आपके पास 40 रह जाएगी। तो ये वैल्यू, वैल्यू आप कह सकते हो किसमें कन्वर्ट हो गए, ये एमएल में कन्वर्ट हो गई। ठीक है, अब ये लार्जर जो कंटेनर है इसका आपके पास कैपेसिटी आ चुका है मिलीलीटर में, और इस बॉटल की अगर छोटे से बॉटल की बात करें तो इसकी कैपेसिटी ऑलरेडी आप जानते हो 300 ml है। तो number of bottle can be filled, ये टाइप का क्वेश्चन है आपके पास। यानी कि आप मुझे कैलकुलेट करना हो कि नंबर ऑफ बॉटल, ठीक है, अगर इसकी बात करूं कि number of bottle can be filled, अगर इसकी इसे हमें कैलकुलेट करना हो बच्चों, तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, जो, जो लार्जर वैल्यू है यानी कि 285 और 4 टाइम्स 0, इसको मैं डिवाइड कर लूंगा किससे, 300 से, और मेरे पास रिजल्ट आ जाएगा। ठीक है, चलो भाई डिवाइड करो और मुझे भी बताओ क्या आंसर आ रहा है, यानी कि नंबर ऑफ बॉटल कितनी स्टोर की जा सकती है, कित-, कितने में ये वाटर स्टोर किया जाता है, ये आपको बताना है। ठीक है, चलो डिवाइड करो और बताओ बच्चों क्या आंसर आ रहा है। तो थोड़ा थोड़ा हेल्प मैं आपकी कर ही देता हूँ कि भाई 0 0 आपने इसे सॉर्ट आउट कर दिया। अब आपके पास 28500 डिवाइड बाई 3 है, 3 से डिवाइड करो इसे और आंसर बताओ क्या आ रहा है। चलो बच्चों कैलकुलेट करो और मुझे भी बताओ आंसर क्या आ रहा है। Two eight five, two eight five zero जो भी है जीरो जीरो, ठीक है, इसको आप लोग डिवाइड कर लो 3 से और अपना आंसर बताओ आंसर क्या आ रहा है। रिप्लाई करो, जल्दी से रिप्लाई करो बच्चों, क्या आंसर आ रहा है इसका। हम्म, अभी तक किसी बच्चे ने रिप्लाई नहीं किया है, मुझे लगता है। डिवाइड करो बच्चों इसको 3 से डिवाइड करो, आंसर आ जाएगा। 3 से डिवाइड करो, आंसर आ जाएगा। हम्म, रिप्लाई नहीं किया है, रिप्लाई नहीं किया है, जल्दी रिप्लाई करो भाई। देखो इजी सा तो क्वेश्चन है, इतना टाइम लगना नहीं चाहिए। देखो 3 1 जा 3 अगर मैं डिवाइड करूं और इधर डिवाइड करता हूं, 3 9 जा 27 हो जाएगा, 1 आएगा, 3 5 जा 15 हो गया। अब आपके पास जो जीरो बचे हैं जीरो लगा लो, यानी कि आप ये कह सकते हो कि 9500 बोटल्स कैन बी फिल्ड, यानी कि हमारे पास जो नंबर ऑफ बोतल पूछा गया था वो कितना हो जाएगा 9500, यानी कि 9500 बोतल हम लोग क्या कर सकते हैं, फिल कर सकते हैं बच्चों। ठीक है, ठीक है, ठीक है, करेक्ट आंसर है, बिल्कुल करेक्ट है। एक बच्चे ने रिप्लाई भी बिल्कुल साथ साथ किया, जैसे मैं सॉल्व कर रहा था उसके साथ साथ ही पैरेलल एकदम बिल्कुल करेक्ट आंसर आ गया। करेक्ट है बच्चे आंसर, ठीक है। अच्छा, अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया, if 5 rupee coin weight nine के nine gram, how many coins are there in the sack of 5 rupee coins if the weight is 18 KG. देखो ये जो क्वेश्चन है आपके जो क्लास फिफ्थ का जो चैप्टर है, last chapter how How heavy how big, इसके मैंने दो पार्ट्स बच्चों आप लोगों को बनाए हैं। उसमें सेकंड पार्ट में अगर आप देखोगे तो वॉल्यूम से रिलेटेड, पहले तो फर्स्ट पार्ट देखना जिसमें आ, मैंने बेसिक चीजें डिस्कस की है, ठीक है, उसको जरूर देखना, उसमें कॉन्सेप्ट सिखाया हुआ है। और सेकंड पार्ट में भी डिटेल में वो सारे क्वेश्चन मैंने आपके कवर कर दिए जो कि इस चैप्टर से रिलेटेड है, और ये क्वेश्चन भी आपको उसके अंदर मिल जाएगा। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो जरूर देखना, उसके अंदर डिटेल में एक्सप्लेनेशन है। अभी तो सिर्फ मैं क्वेश्चन सॉल्व करूंगा, वॉल्यूम के बारे में डिटेल में नहीं जाऊंगा, ज्यादा चीजें नहीं बताऊंगा, सिर्फ इस क्वेश्चन को टारगेट करूंगा। लेकिन इस तरह के जितने भी क्वेश्चन है उसको जरूर देख लेना, ठीक है, ताकि क्वेश्चन आपका क्लियर हो जाए। अच्छा चलो अब देख लेते हैं। अब जैसे क्वेश्चन है, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग इसे सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन में आपने वेट दे रखा है, फाइव रुपी कॉइन का वेट दे रखा है नाइन के नाइन ग्राम है, और बोल रहे हो सर अगर इसी तरह के पांच पांच रुपए के सिक्के बहुत सारे हो जाए हमारे पास और सबका जो वेट हो जाए हमारे पास एटीन के जी हो जाए, तो सर बताइए सर वेट क्या हो, ये जो वेट है यानी कि नंबर ऑफ कॉइन कितने होंगे ये बताना है, ठीक है। देखते हैं बच्चे, अब लास्ट क्वेश्चन हुआ, ज्यादा क्वेश्चन अब नहीं ले पाऊंगा, ठीक है। तो अब इस क्वेश्चन को करके हम लोग क्लास वाइंड अप करने वाले हैं। तो आपके पास जो वेट है आपके पास, ठीक है, तो मैं लिखता हूँ weight of rupee five coin, ठीक है, इसका वेट की अगर बात करें तो ये हमारे पास नाइन ग्राम है, ठीक है। टोटल वेट हमें गिवन है, टोटल वेट की अगर बात करें वो हमारे पास, एक मिनट, हाँ, टोटल वेट की अगर बात करें तो वो हमारे पास कितना है, एटीन के जी है, ठीक है। अब देखो थोड़ा थोड़ा सा ध्यान रखना भाई, इसमें गलती ये हो सकती है, यहाँ पे आपके पास ये ग्राम में है बट टोटल वेट आपको केजी में गिवन है। तो सबसे पहले तो ये जो दोनों डिफरेंट डिफरेंट आपके पास जो वेट है बच्चों, इस डिफरेंट डिफरेंट को वेट को जो यूनिट है आपके पास उसको सिमिलर यूनिट में चेंज करना होगा। जब आप सिमिलर यूनिट में आ जाओगे तब जाकर के इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। अगर यूनिट चेंज नहीं करोगे तो आपका आंसर भी सही नहीं आएगा। तो सबसे पहले यूनिट को कन्वर्ट कर लेते हैं। तो जैसे ये आपके पास केजी है, ठीक है, इस केजी को केजी को कन्वर्ट कर लो ग्राम के अंदर, तब जाके क्वेश्चन सॉल्व होगा, ठीक है। तो चलो बताओ भाई, मुझे 18 केजी को कन्वर्ट करना है मुझे ग्राम के अंदर बच्चों, तो क्या वैल्यू आएगी कन्वर्ट करके बताओ भाई। इतने टाइम से क्वेश्चन करवा रहा हूं, कन्वर्ट करना भी मैंने सिखा दिया है, तो अब मुझे 18 केजी को बच्चों ग्राम में कन्वर्ट करके बताओ क्या रिजल्ट आएगा, और इसके लिए क्या प्रोसीजर लगाने वाले हो ये भी बताना मुझे, ठीक है। तो जल्दी से आंसर के लिए कमेंट करो बच्चों और बताओ कि भाई केजी को ग्राम में कन्वर्ट करने के लिए क्या प्रोसीजर यूज करते हैं, और उसके बाद इसे कैलकुलेट करके भी बताओ, ठीक है। जल्दी से बताओ, मालूम है या नहीं मालूम है? अगर मालूम है तो यस लिखो, अगर नहीं मालूम है नो लिखो, ताकि फिर मैं कन्वर्ट करने के लिए जो भी चीज करनी वो मैं बता सकूं। मालूम है या नहीं है जल्दी बताओ पहले।
यस या नो लिखो पहले, अगर मालूम है तो यस लिख सकते हो, नहीं मालूम है तो फिर मैं हिंट दूंगा थोड़ा सा। रिप्लाई करो कमेंट में, मैं Comment Box को देख रहा हूं बच्चे ओपन कर। अच्छा आंसर ही बता रहे हो डायरेक्ट, सर एटीन थाउजेंड आ रहा है, एटीन थाउजेंड ग्राम आ रहा है। कैसे किया? तो आप लोगों ने मल्टीप्लाई किया होगा। किससे मल्टीप्लाई किया? वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल करेक्ट है, यही तरीका है किसे कन्वर्ट करने का। यानी कि आप ये कह सकते हो ये एटीन जो हमारे पास था, इस एटीन में वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर लिया तो हमारे पास जो एटीन थाउजेंड ग्राम ये हमारे पास आंसर या रिजल्ट आ गया। पर ये तो हमने सिर्फ और सिर्फ वेट को चेंज किया है बच्चों, ठीक है, सिर्फ वेट को चेंज किया है सॉल्यूशन में। लेकिन अब हमें क्या करना था कि number of coin find out करना है। तो number of five rupee coin, ठीक है, number of five rupee coin की अगर बात करें बच्चों कॉइन्स की, तो ये जो टोटल वेट है आपके पास एटीन थाउजेंड ग्राम है, इसको डिवाइड कर लो नाइन से, आपके पास नंबर ऑफ कॉइन आ जाएगा, ठीक है। तो नाइन से डिवाइड करो, रिजल्ट निकाल लो भाई, बहुत आसान सा क्वेश्चन है, फटाफट इसे डिवाइड करो और मुझे भी बताओ क्या होगा। तो नाइनटीन वन नाइन वन जो नाइन, नाइन टू जो आप लोग कह सकते हो एट, एटीन आ गया, यानी कि आप समझ गए होंगे आंसर क्या आएगा। चलो जल्दी से बताओ कमेंट करके क्या रिजल्ट आ रहा है, क्या आंसर आ रहा है। हम्म ठीक है, ठीक है, देख लिया मैंने कि वन थाउजेंड से सर हमने मल्टीप्लाई किया, ठीक है, बिल्कुल करेक्ट है। तो जल्दी से बताओ बच्चों, जल्दी से बताओ आंसर क्या आ रहा है। वन थाउजेंड से कर लिया, ठीक है, एटीन थाउजेंड भी आ गया, वो भी करेक्ट है। टोटल वेट को कन्वर्ट कर दिया आपने ग्राम में, वेरी गुड। उसके बाद अभी जो एटीन थाउजेंड आया है, इस एटीन थाउजेंड को नाइन से डिवाइड कर लो, ठीक है, नाइन से इसलिए क्योंकि भी वन कॉइन का वेट आपके पास नाइन ग्राम है, तो नाइन से डिवाइड करो आपके पास रिजल्ट आ जाएगा, यानी कि नंबर ऑफ कॉइन आ जाएगा, ठीक है, बिल्कुल करेक्ट है। ट्वेंटी थाउजेंड आ रहा है, हाँ ट्वेंटी थाउजेंड देख लेते हैं, जैसे आपने इसे डिवाइड किया होगा, नाइन वन जा नाइन, ठीक है, और नाइन टू जा एटीन हो गया, टू आ गया, और उसके बाद नंबर ऑफ जीरो जितने भी हैं उसे एज it is लगा दो, तो आप देखोगे ये ट्वेंटी थाउजेंड आ गया, ठीक है, तो यही आपका आंसर है, ट्वेंटी थाउजेंड है, ठीक है। तो क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा, ठीक है बच्चों। फिर आज की क्लास में इतना ही रखते हैं। अब जाते जाते एक क्वेश्चन में आप लोग टू थाउजेंड आएगा, कुछ कह रहे सर नाइनटीन थाउजेंड आएगा, कुछ करें टू थाउजेंड आएगा, चेक कर लेते हैं भाई, नाइनटीन थाउजेंड आएगा, टू थाउजेंड आएगा। तो देखो बच्चों, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, अच्छा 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 ठीक है भाई, टू थाउजेंड वाले करेक्ट हैं, ट्वेंटी थाउजेंड वाला रॉन्ग है। क्यों रॉन्ग है अब मैं समझा देता हूँ भाई, ठीक है। वो इसलिए बच्चों यहाँ पे देखो थ्री जीरो है और मैंने लिखते टाइम यहाँ पे क्या किया, बाई मिस्टेक एक जीरो एक्स्ट्रा लगा दिया था, ठीक है। तो यहाँ पे आप ये कह सकते हो कि एटीन थाउजेंड है, थ्री जीरो ही है, ठीक है, तो भाई ये थ्री जीरो रहेगी यहाँ पे, ये वन जीरो जो एक्स्ट्रा लग गई है बच्चों ये गड़बड़ हो गई भाई, हम्म, पकड़ लिया यानी कि बच्चों ने गलती, ठीक है। तो भाई ये टू थाउजेंड वाले तो करेक्ट हो और जो ट्वेंटी थाउजेंड लिख रहे बच्चों यहाँ पे गड़बड़ हो गई। गड़बड़ ये हो गई कि हम लोगों ने क्या किया, यहाँ पे जो एटीन थाउजेंड में थ्री जीरो थी, यहाँ से यहाँ लिखने में मैंने क्या किया कि फोर जीरो लगा दिया, यानी कि एक मिस्टेक कर दी। देखो एक स्टेप में मिस्टेक हो गई, it means हमारा आंसर भी गलत हो गया था।
और करेक्ट आंसर के लिए हमें क्या कर रहा हूँ, एक बार क्वेश्चन को दोबारा देखना होगा। अच्छा एटीन, एटीन के जी था, कन्वर्ट किया वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई किया, यानी कि थ्री जीरो है, थ्री जीरो आ गया। और देखो एक जीरो मैंने जो एक्स्ट्रा लगा दी थी बच्चों, इस वजह से क्वेश्चन गलत हो गया था। तो वो जो एक्स्ट्रा जीरो था उसे रफ कर लो, मैंने अब रफ कर दिया है और ये आपके पास टू थाउजेंड रिजल्ट आएगा। ठीक है मैथिली बिल्कुल करेक्ट है, तुम्हारा आंसर करेक्ट है बच्चे, टू थाउजेंड ही हमारा आंसर होगा। हम्म, बिल्कुल करेक्ट है। तो ये ट्वेंटी थाउजेंड वाले हैं, जीरो एक्स्ट्रा लगा ली तो उसे ठीक कर लो। तो बच्चों आज की क्लास में इतना ही रखते हैं। अब आपके लिए क्वेश्चन छोड़ के जाता हूं, जो कन्वर्ट करना, सॉल्व करना। और भाई लास्ट में आप लोग रिप्लाई नहीं करते हो बच्चों, रिप्लाई जरूर किया करो। मैं बोलता हूँ ना कि Comment Box में रिप्लाई किया करो, और Comment Box में रिप्लाई चैट में तो ठीक है, जब क्लास में रहते हो देखते हो तब तो रिप्लाई कर देते हो, जो बाद वाले बच्चे हैं भाई रिप्लाई नहीं आता आप लोगों का, तो कमेंट में भी रिप्लाई करना होता है। देखो सबसे पहले तो अपना नेम एंड सिटी लिख दिया करो कमेंट में भी, सर ये हमारा नाम है और हम इस सिटी से बिलोंग करते हैं। सपोज दिल्ली से बिलोंग करते हो दिल्ली लिख दिया, आ, कोई और बच्चा आसाम से बिलोंग करते, जहां से भी बिलोंग करते हो कुल मिला करके उस जगह का आपने नाम लिख दिया, ठीक है। उसके बाद जो भी क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा है कि उस क्वेश्चन को सॉल्व करके उसका आंसर भी बताना है। सपोज अब जैसे ही क्वेश्चन था, ये प्रीवियस क्वेश्चन को अगर मैं देखूं, ये क्वेश्चन था, तो इसी क्वेश्चन को अगर थोड़ा चेंज कर दूं, यानी कि वेट आपके पास जो फाइव ग्राम कोइन का वेट आपके पास नाइन, फाइव रुपी कोइन का वेट आपके पास नाइन ग्राम। अब मैं फाइव रुपी कोइन की जगह मैं यहाँ पे क्या कर लेता हूँ, वन रुपी कोइन कर लेता हूँ, ठीक है। तो एक मिनट, वन रुपी कोइन की अगर बात करूं, यानी कि मैं लिख देता हूं वेट ऑफ वन यानी रुपी वन कॉइन, ठीक है। इसकी अगर वेट की बात करूं, सपोज कर लो इसका वेट हमारे पास थ्री ग्राम है, मैंने अपनी तरफ से अज्यूम कर लिया थ्री ग्राम है। अच्छा, टोटल वेट यानी कि एक बोरी है, एक कट्टा है आपके पास कह सकते हो, उसका जो टोटल वेट है जिसमें सिर्फ और सिर्फ वन, वन रुपीज के बहुत सारे कॉइन है, वो आपके पास कुछ इस टाइप से है, ठीक है। Twenty one thousand zero zero zero, ये twenty one zero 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 three K G, ठीक है, ये आपके पास टोटल वेट है। अच्छा, अब मैं आपसे कह रहा हूं कि भाई मुझे number of, number of coins find out कर लो, coin of rupees one, one rupees के कितनी, uh, कितने कॉइन्स हैं ये मुझे आप लोग कैलकुलेट करके बताना, ठीक है, फाइंड करके बताना और नीचे Comment Box में इसका आंसर बताना, ठीक है। तो जैसे ही अब Live Class आपकी क्लोज हो जाती है, बंद हो जाती है बच्चों, उसके बाद आपके पास लाइव चैट का ऑप्शन तो नहीं रहता, बट नीचे Comment Box में आप लोग रिप्लाई कर सकते हो, सर इतने कॉइन हमारे पास हो जाएंगे या इतना हमारा आंसर हो जाएगा, इसको रिप्लाई करना, मैं आप लोगों के आंसर को देखूंगा, ठीक है। तो चलो फिर अभी के लिए बाय बाय। क्वेश्चन क्लियर हुआ? पहले तो मुझे ये बताओ, क्वेश्चन क्लियर हुआ तो यस लिखो, नहीं क्लियर हुआ तो नो लिखो। क्वेश्चन क्लियर हुआ, यस या नो लिखो पहले। अगर क्वेश्चन क्लियर हो गया बच्चों तो फिर मैं मूव करूं, यस या नो लिखो। क्वेश्चन क्लियर हुआ या नहीं हुआ? हम्म, बोलो।
यस या नो लिखो, क्वेश्चन क्लियर हुआ तो यस लिखो, अगर नहीं हुआ तो नो लिख सकते हो। रिप्लाई नहीं आया मेरे पास, कुछ बच्चे बता ही नहीं रहे कि यस भी नहीं बता रहे, नो भी नहीं बता रहे। अच्छा ठीक है, यस हो गया, क्लियर हो गया। ठीक है बच्चों, तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करना और कैसे कन्वर्ट करना है, जैसे प्रीवियस क्वेश्चन को हम लोगों ने सॉल्व किया बच्चों, उसी के अकॉर्डिंग इसे भी सॉल्व करना है। जैसे आपने इस वाले में क्वेश्चन को किया था, ऐसे ही इसमें सॉल्व करना। बस यहाँ पे क्या था, फाइव रुपी का कॉइन था और यहाँ पे मैंने इसे वन रुपी का कॉइन कर दिया। अच्छा, जब वो फाइव रुपी का कॉइन था बच्चों, तब आपके पास जो वेट था वो नाइन ग्राम आपके पास वेट था। अब यहाँ पे मैंने क्या किया, नाइन ग्राम की, की जगह यहाँ वेट चेंज कर दिया आपके लिए, नाइन ग्राम की जगह अब यहाँ थ्री ग्राम रख दिया गया। अच्छा, उसके अलावा जो अगर टोटल वेट देखो, ये पास यहाँ पे आपके पास एटीन के जी था, ठीक है, बट यहाँ थोड़ा सा क्वेश्चन को थोड़ा सा कैलकुलेशन बढ़ाने के लिए मैंने क्या किया आ, कि भाई ये थोड़ा इसको भी चेंज कर दिया है, यानी कि ये two two lakh ten thousand three K G, यानी कि two one zero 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 three K G रख दिया है, ठीक है, कुछ ज़्यादा रख दिया है, यानी कि डिवीजन का काम आपका थोड़ा सा बढ़ जाएगा, ठीक है। ये है। अब ये आपके पास ग्राम में है बच्चों, ध्यान के जी में है आपके पास, किलोग्राम में, तो पहले तो ग्राम में कन्वर्ट करोगे, ठीक है, आप लोगों को मालूम है कि किलोग्राम को ग्राम में कैसे कन्वर्ट करते हैं, उसके बाद आप लोग डिवाइड करके अपना आंसर निकाल लोगे, कैलकुलेट कर लोगे, ठीक है। तो जो जिन बच्चों ने देर से ज्वाइन किया है उन बच्चों से यही कहूंगा भाई कि अपने थोड़ा सा वीडियो को बैक करके जो बाकी क्वेश्चन आज हम लोगों ने डिस्कस किया है उसे भी आप लोग देख सकते हो बच्चों, ठीक है, थोड़ा सा मूव करके बैक करके देख सकते हो। अब मैं क्लास को यहाँ ओवर कर रहा हूँ बच्चों, ठीक है, चलो अभी के लिए बाय। अच्छा, सब बच्चों ने बोल दिया यस सर क्लियर हो गया, तो ठीक है बच्चों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट क्लास में, कल सुबह नौ बजे मिलेंगे। तो अभी के लिए बाय। वीडियो को लाइक कर दो अगर लाइक नहीं किया है, और अपने दोस्तों में से शेयर जरूर किया करो, ठीक है, उन्हें भी बताओ कि ये टाइमिंग है, ताकि वो लोग भी ज्वाइन करें और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे ज्वाइन करने के बाद हमारे पास ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए हो जाएंगे। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, ठीक है बच्चों, चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, जो क्वेश्चन पूछा है इसका आंसर मुझे ज़रूर बताना भाई कमेंट करके, ठीक है बच्चों, चलो बाय।